हाई फ्रेंड्स गुड मार्निंग स्काई इस्ट्रगल एजूकेशन चैनल में आपका स्वागत है आज है 14 दिसंबर 2019 आज का करेंट अफेयर्स इसकी पीडिया फाइल टेलिग्राम ग्रूप से मिलेगी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं यदि आप चैनल पर नए हैं तो को सस्क्राइब करने और बेल आइकन को प्रेज कर दें ताकि हमारे दोर आपलोड किये गए नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके आप हमें इस्टाग्राम फेस्बूक और ट्विटर पर फालो कर सकते हैं आप हमारे फेस्बूक पे जिसका ही इस्ट्रगल एजूकेशन को लाइक करें और जोआइन करें ताकि आपको कंटिटी उक्जाम से समद्धिन जानकारी मिलती रहे प्रेस्टन है हालही में केंद्री संस्कित विश्व विद्याले बिधेयक 2019 किसके द्वारा पारित किया गया है यह पारित किया गया है लोक सभाद्वारा यानि आर्षन इस विदेयक में तीन डिम्डे संस्कित विश्व विद्याले को केंद्री विश्व विद्याले में परडित करना है राष्टी संस्कित संस्थान भोपाल को स्रीलाल भादु सास्ती राष्टी संस्कित विद्यापीठ नई दिल्ली को राष्टी संस्कित विद्यापीठ त वर्ल हैविटेट अवार्ड 2019 मिला यह मिला है उरिषा को यानि आपसन सी करेक्ट है वर्ल हैविटेट अवार्ड की अस्थापना 1985 में हुई थी वर्ल हैविटेट अंतराश्टी अस्तर पर काम करने वाली एक चैरिटी है जो सरडार्थियों को घर देती है देखे यहां का गठन 26 जनवरी 1950 में हुआ था नेक्स्ट प्रस्न है राष्टी उर्जा सनच्छन दिवस का मनाय जाता है यह मनाय जाता है 14 दिसंबर को यानि आपसन एक करेक्ट है यहां देखिए भारत में उर्जा सनच्छन अधनियम 2001 के एक में उर्जा दच्छता ब्यूरों द्वार लागू किया गया था नेक्स्ट प्रस्न है हालही में किस मोबाइल कंपणी ने यमाई क्रेडिट सेवा लांच की है एकी है जियोमी ने यानि आपसन सी करेक्ट है इसके जरिये आदमी 10 मिनिट में लोन प्राप्ट कर सकता है नेक्स्ट प्रस्न है नवसेना हत्या प्रडालियों अंतरास्टी संगोष्ठी एवं परदर्शनी नवा आर्म्स उननीस आयवजित की जाएगी यह कहां की जाएगी नई दिल्ली में यानि आपसन डिक करेक्ट है इसकी थीम है देखे यहां दिल्ली आया है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद के जिवाल है दिल्ली के उपराजपाल अनिल वैजल है नेक्स्ट प्रस्ण है भारती पुरात्त सर्वेच्षण ने भारत के कितने असमारकों को मस्ट सी की सूच में डाला है यानि आपसन एक करेक्ट है देखें यहाँ पर भारती पुरात्त सर्वेच्षण आया है एसाई आर के लाजकुल सर्वेच्षण आप हिंडिया की अस्थापना 1861 में हुई थी इसका मुख्याले नई दिल्ली में है नेक्स्ट प्रेस्टन है फोप्स के अनुसार बिस्व की सकसाली महिलाओं में बिता मंत्री निरमला सिता रमन का काुन सा रैंक है या रैंक है चौट्श्वी यानि आपसन भी करेक्ट है बिश्व की सक्साली महिलाओं में जर्मनी की चांसलर एंजेला मरकेल पहले अस्थान पर हैं, भारत की पहली महिला रक्षा मंतरी निर्मला सीता रमन हैं, उरोपियन सेंटरल बैंग की अध्यच क्रिस्टीने लाइगार्डे दूसरे अस्थान पर हैं, बिश्व की सक्साली मह हिलाओं में बंगला देश की परधानमंत्री सेख असीना 29 अस्थान पर हैं। नेक्स्ट प्रस्ण है हालही में पेटा के विग्यापन के लिए किस स्टार को चुना गया यह चुना गया है दूती चंद को यानि आफसन सी करेक्ट है। देखें यहाँ पर दूती चंद एक धावक हैं। देखें यहाँ पेटा का फुलफाम क्या है प्यूपिल फार दे इथिकल ट्रेटमेंट आफ एनिमल्स। नेक्स्ट प्रस्ट है किस राज सरकार ने रेपिस्ट को यानि बलतकारी को 21 दिन में सजा देने के लिए दिसा बिलको मंजूरी दी है यह दी है आंध्र परदेश की सरकार ने यानि आफसन डी करेक्ट है आंध्र परदेश के राधानी अमरावती है आंध्र परदेश के र नेक्स्ट प्रस्टन है परसिद तेलकू अभिनेता और लेखा गोपाल पुदी मालूती राव का निधन कितने वर्सकी आयू में हुआ यानि आपसन एक करेक्ट है गोपाल पुदी मालूती राय आल इंडिया रेडियो में भी काम किये हैं आंध परदेश सरकार ने उन्हें 1990 में नंदी अवार से सम्मानित किया था नेक्स्ट प्रस्टन है हालही में अरुडाचल प्रदेश के पूरो मुख्यमंत्री तोमो रिबा की पतनी मिनोती रिबा का निधन कितने वर्सकी आयू में हुआ यह हुआ 83 वर्सकी आयू में यानि आपसन भी करेक्टर है राजपाल बेडी मिस्टरा है अवर्णाचल के मुख्यमंत्री पेमा खांडू है अवर्णाचल प्रदेश का गठन 20 फरवरी 1987 में हुआ था नेक्स्ट प्रस्टन है हालही में इनर लाइन परमिट कितने राज्यों में लागू किया गया यह किया गया चार राज्यों में य नेक्स्ट प्रस्ण है सारोभाव में स्वास्त कवरेज दिवस कब मनाया जाता है ये मनाया जाता है बारा दिसंबर को यानि आपसन सी करेक्ट है सारोभाव में खेल्थ कवरेज दिवस का मतलब है हर व्यक्ति के लिए बित्ति कष्णाई का सामना किये विना गुर्वत्ताप पुल स्वास सिवाओं की पहुच है नेश्ट प्रेस्ट न है नेशनल ट्राइबल डांस फेस्टिवल का आयोजन कहा होगा यह होगा रायपूर में यानि आपसन एक करेक्ट है रायपूर छतिस गड़ की राजदानी है चतिस गड़ के मुक्य मंतरी भुपेस बगेल है चतिस गड़ के राजिपाल अनुसुया यूके है चतिस गड़ का गठन एक नवंबर दो हजार में हुआ था नेश्ट प्रेस्ट न है इसरो तीसरा राकेट लांच पैट कहां स्थापित करेगा यह करेगा तमिल नाड में यानि आपसन भी करेक्ट है इसरो का मुक्याले बंगलूरू है इसरो की अस्थापना 15 अगस्त 15 अगस्त 1979 में हुआ था इसरो के चेयर मैंड के सिवान है नेश्ट प्रस्ट न है अमेरिका की टाइम में ये ने किसे 2019 का परसन आप the year चुना है यह चुना है ग्रेटा तनबर को यानि आपसन एक करेक्ट है देखे यहाँ अमेरिका आया है अमेरिका की राध्हानी वासिंग्टन डीसी है अमेरिका के राष्ट पती डोनाल्ड टरंप है अमेर्किया के उपराष्टपती माईक पेंस है नेक्स्ट प्रस्टन है हालही में किसने अंतरास्टी बित्ती सेवा केंद्र प्राधिकरण बिधेयक 2019 को मंजूरी देदी यानि आपसंडी करेक्ट है इस बिधेयक में भारत में आएसे केंद्रो में बित्ती बजार विक्सित एवं बियनीमित करने के लिए एक प्राधिकरण की अस्थापना का प्राउधान है नेक्स्ट प्रस्टन है निवन में से किस उनिड़ा ने भारत में अपनी पहली स्मार्ट टीवी लांच की है एक ही है अमेजन ने यानि आफसन भी करेक्ट है इस स्मार्ट टीबी की सुरुआती कीमत 12,999 रुपए है इसकी विक्री 20 दिसंबर से सुरू होगी नेक्स्ट प्रस्ट ने है रोहिस सर्मा इंटरनेशनल क्रिकेट में कितने छक्के लगाने वाले पहले भारती और दुनिया के तीसरे खिलाडी बन गए है एस 400 यानि आफसन भी करेक्ट है उनसे पहले क्रिस गेल और साहिज अफ्रीदी ने 400 छक्के का रिकार्ड बनाया है रो इस्पेनिस फुटबाल लीग का ब्रांट अमबेस्टर बनने वाला पहला गयर फुटबालर बन गए है यह बन गए है रोहिस सर्मा यानि आफसन सी करेक्ट है रोहिस सर्मा भारत में इस्पेनिस लीग का चेहरा होंगे नेक्स्ट प्रस्ण है किस महिला टेनिस खिलाडी को डबलू टी ए प्लेयर आफद इयर चुना गया यह चुना गया है इसले बार्टी को यानि आफसन भी करेक्ट है इसले बार्टी डबलू टी ए रैंकिंग में 1976 के बाद पहले अस्थान पर पहुचने वाली आश्टेलिय की पहली महिला है नेक्स्ट प्रस्ण है हालही में सूचना और परसारण सच्चिव किसे न्यूक्त किया गया है यह किया गया है रवी मित्तल को यानि आफसन एक करेक्ट है रवी मित्तल अमीत खरेका अस्थान लेंगे रवी मित्तल 1986 बैच के बिहार केडर के आई एस नेक्स्ट प्रस्ण है 18 दिसंबर को भारत और अमेरिका की 2 प्लस 2 आरतालाग कहा होगी यह होगी वासिंग्टन डी सी यानि आफसन एक करेक्ट है देखें हाँ अमेरिका आया है अमेरिका की रास्ठपती दुनार्ड ट्रम्प है वो प्रास्ठपती माइक पेंस हैं अमेरि अमेरिका की मुद्रा डालर है अमेरिका की राध्धानी वासिंग्टन डीसी है नेक्स्ट प्रस्टन है कौन सा देश एरोपियन यूनियन दोजार पचास जलवाई निट्रल्टी समझावता से बाहर निकल गया यह निकल गया है पोलेंड यानि आप्सन सी करेक्ट है देखें की मुद्रा क्या है यूरो है पोलेंड की परधान मंत्री एंटोनियो कोस्टा है पोलेंड की राष्टपती मार्सेलो रवेलो डिसूजा है नेक्स्ट प्रस्टन है पेप्सिको इंडिया का ब्रांड अमबेस्डर किसे नियूत किया गया है यह किया गया सलमान खान को यानि option एक correct है next question है हालही में किस startup ने space Oscar award जीता है जीता है जीवरी ने यानी option भी correct है इस पुरसकार को कापर निकस master पुरसकार कहा जाता है next question है हालही में अंतरास्टी smart जलवाई क्रिसी पडाली पर संगोस्टी का सुभारंब कहा हुआ है यह हुआ है नई दिल्ली में यानि आप्शन सी करेक्ट है यह बिमस्टेक देशों की एक संगोस्टी है BIMSTEC इसका फुल फाम क्या है बे आप बेंगाल इनिसियेटिव फार मर्टी सेक्टरल टेक्निकल एन एकोनामिक को आपरेशन देखिए यहाँ पर नई दिल्ली आया है न चुगल पुलिस स्टेशन का उधगाटन किया यह किया है आंध परदेशन यानि आप्शन डी करेक्ट है आंध परदेश की राधधानी अमरावती है आंध परदेश के राजिपाल विश्व भूसन हरिस चंदरन है आंध परदेश के मुख्यमंति जगन मोहन रेड़ी है आ सम्मानित किया गया है सौरप चौधरी के यानि आपसन एक करेक्ट है इसकी देखिए यहाँ पर फिक्की इंडिया की अस्थापना 1927 में महात्मा गाधी की सलाह पर घंस्याम दास बीडला एवं पुर्सत्तम ठकर द्वारा की गई थी इसका मुख्याले नई दिल्ली में है नेक्ट प्रश्न है हाल ही में भारत का छठा सबसे बड़ा तेल आपूर्थ करता कौन बना है ए बना है देखिए यहाँ पर अमेरिका यानि आपसन भी करेक्ट है देखिए यहाँ पर इराक इंडिया का लार्जेस्ट क्रूड आयल आपूद करता देश है यहाँ देखिए अमेरिका आया है अमेरिका की राधानी वासिंग्टन डीसी है अमेरिका की राश्पती जुनाल ट्रम्प है अमेरिका की मुद्रा डालर है अमेरिका के उप्राश्पती माईक पिंस है अमेरिका को 4 जुलाई 1976 को अजादी मिली थी नेक्स्ट प्रस्ट नहाए हाल ही में अमेरिका मैक्स को और किस देश ने यू या सियम सिये ब्यापार समझाओते पर हंस्ताचर किये हैं एक यह हैं कनाडा यानि आपसन भी करेक्ट है देखिए यहाँ पर कनाडा या कनाडा की राध्धानी ओटावा है कनाडा की मुद्रा केनेडियन डालर है कनाडा की परधानमंति जस्टीन स्टूडो है कौन है जस्टीन स्टूडो है नेक्स प्रस्ट है ब्रिटेन में किसने आम चुनाओं में इतिहासी जीत दर्ज की है एक ही है बोरिस चांसर ने यानि आपसन सी करेक्ट है यहां देखिए इंगलेंड इंगलेंड यहां आया है ब्रिटेन ब्रिटेन की राधानी कहा है इंगलेंड है नेक्स्ट प्रस्न है भारत और किस देश के बीश संयुक्त आयोग की छठी बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई एक की गई है मालदीब के साथ यानि आप संग भी करेक्ट है माल्दीब की राधधानी माले है मालदीब की राष्डपती इबराहे मुहमाद सोले है यहां के उपराश्ट पती अब्दुल्ला मसी है देखे मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला साहिद और भारत के विदेश मंत्री डाक्टर एस जैसंकर ने बैठक किस्था अधिछता की बैठक में तीन समझोते पर ग्यापन हस्ताचर हुए है देखे मालदीव की मुद्रा क्या है मालदीव रुपिया है नेक्स्ट प्रस्टन है छटे हिंद महासागर संबाद का आयोजन कहां किया गया यह नई दिल्ली में किया गया यानि आपसन सी करेक्ट है विदेश मंत्राले छटे महासागर संबाद और दिल्ली संबाद एकादस क आयोजन कर रहा है हिंद महासागर संबाद की थीम है विस्तारित भुगोल से हिंद महासागर की पुनह परिकलपना नेक्सट प्रस् permissions है अंतरास्टी भुवग्यानिक कांग्रेस का आयोजन मार्श 2019 में किस देश में किया जाएगा ये किया जाएगा भारत में आप्शन दी करेक्ट है भारत मार्श 2020 के पहले सप्ताहमे 36 में अंतरास्टी भुग्यानिक कांग्रेस यानि IGC की मेजबानी नई दिल्ली में आयोजित होने वाले इस कांग्रेस की थीम है सामावैसी विकास के लिए मूलभूत विज्ञान नेक्स्ट प्रस्टन है किस क्रिकेट टीम के डुवेन ब्रायो रिटार्मेंट से वापस आने का फैसला किया है यह बेस्ट इंडीज के हैं यानि आप्सन भी करेक्ट है यह दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और सेर करें थैंक्यू फार वाचिंग इस वीडियो है वे नाइस डेव